Hello everyone, good morning and welcome back to my new vlog. और आज दिन है रविवार और सुबह का टाइम है और यहाँ पे मैं तैयारी कर रही हूँ लंच की। तो अभी मेरा ब्रेकफास्ट वगैरह नहीं हुआ है, अभी सभी लोग नहीं आए हैं। अभी किसी का ब्रश हो रहा है <laughs> तो कोई सो के उठ रहा है, क्योंकि रियांत की है हॉलीडे स्टार्ट हो गए हैं तो रियांत भी देर से उठता है। और रियांत के पापा की तबीयत ठीक नहीं है तो वो भी थोड़ा सा देर से ही उठते हैं क्योंकि ऑफिस से छुट्टी ले रखी है। और जब तक टाइम था तब तक मैं दाल चढ़ा देती हूँ क्योंकि आज लंच में मैं दाल बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ली है अरहर की दाल, उसको अच्छे से धो लिया है और इसके बाद इसको कुकर में डाली है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और हल्दी, नमक और थोड़ी सी मैं साथ के साथ हींग भी डाल देती हूँ क्योंकि हींग ना पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। और यहाँ एक साइड मैंने रख दिया है गुनगुना पानी होने के लिए, सभी को गुनगुना पानी देंगे। तो मैंने तो पी लिया था, बस रियांत को, रियांत के पापा को देना है। और दूध भी बॉईल हो गया है, दूध को मैंने साइड में रख दिया है और उस वाले चूल्हे पे मैंने रख दी है कढ़ाई और उसमें मैंने पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए, क्योंकि आज मैं ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ मैक्रोनी। और जब पानी बॉईल हो जाएगा तब इसमें मैं मैक्रोनी डालूँगी और एक साइड मैंने दाल भी चढ़ा दी है। तो बस बीच बीच में ना बस ऐसे ही डिस्टर्ब होता रहता है क्योंकि ना जब सभी लोग इकट्ठे आ जाए ना तो सारे काम जल्दी से हो जाते हैं। सब लोग ना रुक रुक के आते हैं, फिर अभी इनको गर्म पानी दो फिर उनको दो। तो यहाँ पे अब मैं रियांत को गुनगुना पानी दे रही हूँ हनी वाला। तो इसमें मैंने एक चम्मच हनी डाली हुई है और ये पानी मैंने रियांत को दे दिया है। और इसके बाद फिर मैंने गैस पे रख दी है दाल बनने के लिए। तो यहाँ पे एक साइड दाल बन रही है और एक साइड मेरी मैक्रोनी बॉयल हो रही है। तो जब तक मैक्रोनी बॉयल हो रही है तब तक मैं प्याज वगैरह है वो मैं कट कर लेती हूँ। तो इधर मैंने मैक्रोनी के लिए दो प्याज को कट कर लिया है, बिल्कुल रफली मैंने काटा हुआ है और एक हरी मिर्च कट कर ली है। और जब तक देखिए मैक्रोनी भी बॉयल हो गई है, इसको मैं पानी से निकालूंगी और इसका जो पानी है वो हटा देंगे और इसी कढ़ाई को धो के फिर से रखेंगे गैस पे और इसमें डालेंगे सरसों का तेल। और जब तेल गर्म हो जाएगा फिर इसमें एक हरी मिर्च डाल दी है मैंने कटी हुई
और कटा हुआ प्याज मैंने डाल दिया है। और इसके बाद प्याज को थोड़ा सा ही भूनना है और जब प्याज थोड़ा सा भून जाए इसके बाद इसमें डालेंगे मैगी मसाला। और मैंने एक ही पैकेट डाला है मैगी मसाले का और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे मैक्रोनी बॉईल की हुई और मैक्रोनी को अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले में। और देखिए बढ़िया सी मैक्रोनी बनके तैयार है, सिंपल सी। और इसमें मैंने टमाटर बिल्कुल भी नहीं डाला है क्योंकि ना जो गर्मियों में टमाटर आते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं खाने में, किसी को पसंद ही नहीं आते, तो मैं फिर डालती ही नहीं हूँ। और यहाँ पे मैक्रोनी बन गई है, सभी के लिए मैंने प्लेटें लगा दी हैं और साथ में चाय भी बन गई है। तो चाय को भी मैं छान लेती हूँ और इसके बाद मैं सभी को नाश्ता दे देती हूँ। और यहाँ पे देखिए नाश्ता हमारा रेडी है। और
और इसके बाद मैं बनाऊंगी मलाई से मक्खन। तो मलाई देखिए मेरी कितनी ज़्यादा इकट्ठी हो गई है, जो कटोरा है वो पूरा भर गया है, पूरी चोटी सी बन गई है। तो आज ये वाला काम भी मैं ख़त्म कर दूंगी, मलाई से मक्खन भी बनाऊंगी और साथ के साथ मैं इसका घी भी बना दूंगी। तो इसको मैं बनाती हूँ ब्लेंडर में। तो सभी का अपना अपना तरीका होता है मलाई से मक्खन बनाने का, तो मुझे यही वाला तरीका बहुत अच्छा लगता है और इससे ना जल्दी भी बन जाता है और खूब सारा मक्खन बन के तैयार हो जाता है। तो इस तरह से मलाई को मैं डालूँगी ब्लेंडर जार में और इसके बाद इसमें डालना है ठंडा पानी। तो गर्मी का सीज़न है इसलिए इसमें ठंडा पानी डालेंगे तो बहुत जल्दी ये मक्खन बन जाता है। और सर्दी के मौसम में बिल्कुल नॉर्मल पानी डालते हैं। और यहाँ पे मैंने चावल भी बनने के लिए रख दिए थे, तो ये देखिए चावल भी बन गए हैं। तो इनको मैंने बॉईल करके बनाया है, तो इनको मैंने छन्नी में पसा के रख दिया है चावल को। और जब तक मैंने यहाँ पे मलाई को भी मैंने ब्लेंड कर लिया है और देखिए कितना सारा मक्खन बनके तैयार हो जाता है। और इतनी सी मलाई में मैंने खूब सारा मक्खन बना लिया था। तो मलाई ना बहुत ज़्यादा थी तो इसको एक बार में तो नहीं बना सकते हैं, तो मैंने इसको तीन बार मिक्सी से चलाया है तब जाके इतना ज़्यादा मक्खन बनके तैयार हुआ है। और बहुत आसान लगता है मुझे ये वाला तरीका और खूब सारा मक्खन बनता है। और कढ़ाई को मैंने रख दिया है गैस पे घी बनने के लिए, तो धीमी आंच पे मैंने रख दिया है क्योंकि घी बनने में ना बहुत टाइम लगता है। और अभी मेरा घर का पूरा काम फैला हुआ है और आज मुझे काम भी बहुत सारे हैं, तो इसीलिए उसको मैंने रख दिया है बनने के लिए, तो वो घी बनता रहेगा। और जब तक मैं अपने काम भी करती रहूँगी साथ के साथ। तो यहाँ मैंने डस्टिंग वगैरह है वो मेरी हो गई है। और आज मुझे फ्रिज भी थोड़ी सी साफ़ करनी है, ज़्यादा डीप क्लीनिंग मैं नहीं कर रही हूँ, बस थोड़ा सा ही कपड़े से साफ़ करूँगी। जितने भी दाग धब्बे होते हैं वो मैं साफ़ कर दूँगी। और अभी इस टाइम ना मेरा फ्रिज पूरा खाली है, कोई सब्जी नहीं है फ्रिज में, तो इसीलिए आसान होता है फ्रिज को साफ़ करना। और इधर फ्रिज मेरा साफ़ हो गया है। और इसके बाद जो मेरे प्लांट्स हैं उनके पीले पत्ते हो जाते हैं, उनको मैं छांट छांट देती हूँ, हटा देती हूँ, क्योंकि ना गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो पत्ते पीले होते ही हैं। और देखिए कितने ज़्यादा पत्ते पीले निकले हैं। और आज वे जितने भी प्लांट हैं उनको मैं बाहर रख दूँगी, किचन वाली जो बालकनी है उन पे मैंने रख दिया है। बस ये एक यही वाला प्लांट्स मैंने नहीं रखा है, इसको मैंने अंदर ही छोड़ दिया है। और अभी मेरा घर का सारा काम हो गया है। घर देखिए मेरा कितना साफ़ सुथरा लग रहा है, एकदम से नीट एंड क्लीन। और जितने भी गमले हैं उनको मैंने रख दिया है किचन वाली बालकनी पे, क्योंकि यहाँ पे ना धूप बहुत कम आती है तो इसीलिए यहाँ पे रख दिए हैं। और घी भी देखिए बन गया है, कितना अच्छा घी बना हुआ है, मार्केट से तो ये अच्छा ही होता है। और घी अभी थोड़ा सा गर्म है, इसको मैं ठंडा करूँगी और इसके बाद इसको छान के डब्बे में भर के रखूँगी। और जब तक लंच का भी टाइम हो गया है तो यहाँ पर मैं पहले सबको खाना दे देती हूँ। तो ये है आज की मेरी लंच की थाली, बिल्कुल सिंपल सी थाली है, दाल रोटी चावल और घर का बना हुआ आम का अचार।
और इसके बाद ये इसको मैं घी को छान दूँगी और इस तरह से छान के और भर के रख देंगे डब्बे में।
यहाँ पे रियांत का लंच हो रहा है और रियांत के बाल देखो कितने छोटे छोटे करवा दिए मैंने, एकदम से छोटे छोटे करवा दिए। दिखाओ इधर, अच्छा लग रहा है ना बाल कट के? यहाँ रियांत का लंच हो रहा है।
और इधर मैं बना रही हूँ दही चावल। तो इसमें मैंने कटोरे में लिए हैं चावल और इसमें मैंने दही डाला है, चीनी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। तो गर्मियों में ना दही चावल बहुत फ़ायदे करते हैं, ठंडे होते हैं। और ये चावल मैं रियांत के पापा के लिए बना रही हूँ, तो थोड़े से मैं रियांत को भी दूँगी क्योंकि उनकी ना मेडिसिन चल रही है और वो बहुत हाई पावर की मेडिसिन है, इसलिए मैं उनको दही चावल देती हूँ, जिससे ना पेट ठंडा रहता है, सर दर्द नहीं होता है। और इसके बाद मैं यहाँ पे दूध में जामन भी लगा दूँगी, तो ये मेरा दही बन जाएगा। और इसके बाद मैं हो गई हूँ अब सब कामों से फ्री और यहाँ पे मेरी तैयारी हो रही है घर जाने की, तो यहाँ पे मैं पैकिंग कर रही हूँ। इधर मैंने सभी के कपड़े रख लिए हैं और इसके बाद जो दवाई वगैरह है, मेडिसिन है, वो भी मैं रख लूँगी, क्योंकि जब यहाँ से जाते हैं ना तो पानी चेंज होता है, तो सब कोई ना कोई बीमार पड़ ही जाता है, तो खांसी, जुकाम, बुखार, मैंने सारी दवाइयाँ रख ली हैं। और इसके बाद ये जो ब्लाउज़ हैं ये मैंने meesho से मंगाए हैं, ये भी ऐसे ही रखे थे, पैक रखे हुए हैं। तो चलिए इनकी पैकिंग खोल लेते हैं और देखते हैं ये कैसे हैं। तो ये एक कॉम्बो पैक है, इसमें दो ब्लाउज़ का पेयर होता है और इसमें बहुत सारे कलर्स ऑप्शनल हैं, आपको जो भी कलर पसंद है वो आप ऑर्डर कर सकते हैं। और इसमें साइज़ भी अवेलेबल है, स्मॉल से लेकर के एक्सेल तक का साइज़ अवेलेबल है। और ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेचेबल और बहुत ही कंफर्टेबल ब्लाउज़ हैं। और इसका जो फैब्रिक है वो रेयॉन कॉटन फैब्रिक है, जो बहुत ही अच्छा होता है गर्मियों के लिए। और ये देखिए कितना स्ट्रेचेबल है और ये बहुत आसानी से फिट आ जाते हैं। और इसमें देखिए थोड़ी सी शाइनिंग दी गई है जो बहुत ही अच्छा लुक दे रहे हैं ब्लाउज़ को, एकदम से फैंसी वाला लुक आ रहा है इसका। तो दूसरा ब्लाउज़ ये ब्लैक कलर का है और सेम इसका फैब्रिक है, सेम डिज़ाइन है। तो एक मैंने रेड मंगाया है, एक ब्लैक मंगाया है। तो ये दोनों कलर एकदम से कॉमन होते हैं, सभी साड़ियों पे आसानी से मैच कर जाते हैं। और अगर आप लोगों को ये ब्लाउज़ पसंद आए हों तो इसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का करती हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.